जी हां दोस्तों, आखिरकार पांचवें टेस्ट मुकाबले की दूसरी पारी में जब cheteshwar pujara घातक बल्लेबाजी से अपना अर्धशतक पूरा कर चुके थे तो उसके बाद cheteshwar pujara ने कैसे चौके छक्कों की बरसात कर डाली और इस दौरान cheteshwar pujara ने एक डेढ़ सौ मीटर से भी ऊंचा लंबा छक्का जड़कर दिखाया। आखिरकार क्या था cheteshwar pujara के इस छक्के का पूरा नजारा, वो सब तो आपको यहाँ पर हम बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि rohit sharma और cheteshwar pujara में से कौन लंबे छक्के मारता है? अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। और अगर आप भी cheteshwar pujara का ये छक्का देखने के बाद खुश हो तो अभी इस वीडियो को भी जरूर लाइक करना। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो को। जी हां दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच पांचवा टेस्ट मुकाबला अब अपने अंतिम चरण पर पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। जी हां दोस्तों, पांचवें टेस्ट मुकाबले के पहली पारी में भारत ने चार सौ सोलह रन बनाए थे तो वहीं इंग्लैंड की टीम दो सौ चौरासी रन ही बना सकी। हालांकि दोस्तों इस दौरान तीसरे दिन का खेल समाप्त होने तक भारतीय टीम ने cheteshwar pujara के अर्धशतकीय पारी के दम पर एक सौ पच्चीस रन तो बना लिए थे, लेकिन दोस्तों इस दौरान cheteshwar pujara ने जो प्रदर्शन हम सभी को कर कर दिखाया उसको देखने के बाद एक पल के लिए हम सबके भी होश उड़ गए। दरअसल दोस्तों इस मैच में cheteshwar pujara खूब लंबे लंबे चौके छक्के लगाते हुए हम सभी को नजर आ रहे थे और ऐसा लग रहा था कि cheteshwar pujara एक अलग ही लय में मैदान पर उतरे हैं। दरअसल दोस्तों cheteshwar pujara ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की और इस दौरान cheteshwar pujara ने अपना अर्धशतक तो भले ही थोड़ा धीमी गति से पूरा किया, क्योंकि यहाँ पर cheteshwar pujara ने कुल मिलाकर एक सौ चालीस गेंदों का सामना किया था और पचास रन ही इस दौरान उन्होंने बनाए थे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर उनका साथ कोई अन्य बल्लेबाज निभा नहीं पा रहा था, जिसके चलते उन्होंने पहले भारतीय पारी को मजबूती प्रदान की, क्योंकि यहाँ पर शुभमन गिल मात्र चार रन तो वहीं हनुमा विहारी ग्यारह रन, viratkohli बीस रन बनाकर आउट हो गए थे। और rishabh pant के साथ मिलकर तो आप सभी जानते हैं कि अच्छा अच्छा बल्लेबाज भी चौके छक्के लगाने के और ही जाता है और ऐसा ही cheteshwar pujara की तरफ से भी देखने के लिए मिला। हालांकि दोस्तों इस मुकाबले का जब चवालीसवां ओवर करवाने के लिए जेम्स एंडरसन आए थे तो दोस्तों उनके पूरे ही ओवर में cheteshwar pujara ने एक भी शॉट नहीं लगाया और pujara धीरे धीरे कर कर उनकी गेंदों को निकाल रहे थे। लेकिन दोस्तों चवालीसवां ओवर खत्म होने के बाद जब पैंतालीसवें ओवर में गेंदबाजी करने के लिए जो रूट आए तो दोस्तों जो रूट के इसी ओवर में cheteshwar pujara ने अपना अर्धशतक तो पूरा किया ही और साथ में एक ऐसा शॉट लगा डाला जिसको देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। जी हां दोस्तों, यहाँ पर cheteshwar pujara पैंतालीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर बड़ा शॉट खेलने के लिए गए, जहां cheteshwar pujara ने आगे बढ़ते हुए सीधा ऑफ साइड की बाउंड्री की तरफ इस गेंद को ढकेल दिया और दोस्तों गेंद बाउंड्री पार चली गई, जिसके चलते उनका ये शॉट देखने के बाद पूरा भारत हैरान हो गया, क्योंकि दोस्तों अक्सर cheteshwar pujara के बल्ले से ऐसे शॉट देखे नहीं जाते जब cheteshwar pujara आगे बढ़कर rishabh pant या फिर यूं कहें कि rohit sharma जैसे शॉट लगाकर छक्के चौके लगाते हैं। तो ऐसे में दोस्तों cheteshwar pujara का ये शॉट देखने के बाद अब आप सभी की क्या राय है और आप क्या मानते हो कि cheteshwar pujara इस मुकाबले में शतक बना पाएंगे या फिर नहीं? आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। तो और अब आप सभी की क्या राय है cheteshwar pujara के, के बारे में, आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर जरूर बताइएगा।